हेलो दोस्तों, ये वीडियो में अपन लेटेस्ट ऑफरिंग्स बनाएंगे। प्रीवियस वीडियो में अपन ने ये banner बनाया था, तो ये वीडियो में अपन ये कार्ड्स बनाएंगे। तो चलो कंपोनेंट बनाते हैं। लेटेस्ट ऑफर कंपोनेंट नाम दे देते हैं इसको, dot J S I M R C, जो अनयूज्ड है उसको निकाल देंगे। बाद में कॉन्स्ट एक्सपोर्ट कर देंगे, डिफ़ॉल्ट लेफ्ट एंड राइट से पैडिंग देनी पड़ेगी, सेम सब में अपन ने किया वही करेंगे। Class padding five L G P L twenty means ten twenty four pixel पे पैडिंग राइट एंड लेफ्ट होनी चाहिए twenty, padding bottom twenty. So अपन स्क्रीन पे देख सकते हैं ये रेड कलर का बॉक्स अपन ने बना दिया है ड्यू पैडिंग वाला, एंड अपन को ये ड्यू बनाना है लेटेस्ट ऑफर वाला। तो यहाँ पे अपन बना देते हैं ड्यू, उसके अंदर स्पैन लेटेस्ट ऑफरिंग्स टेक्स्ट डाल दिया, उसका सी एस एस भी लिख लेते हैं। क्लास नेम टेक्स्ट हो जाएगा hash one E three nine three two, ये टेक्स्ट हो गया। कलर फॉन्ट को कर देते हैं बोल्ड, टेक्स्ट की साइज़ बढ़ा देते हैं टू एक्स एल। अभी देखते हैं क्या हुआ है UI पे, अपन यहाँ नहीं देख पा रहे क्योंकि अपन ने कंपोनेंट ऐड नहीं किया है। लेटेस्ट ऑफरिंग कंपोनेंट ऑफरिंग्स है, एस भी है, मैंने एस नहीं लिखा है, एस डाल देते हैं। बाकी फाइल्स को क्लोज कर देता हूँ। ऑफरिंग्स कर दिया इसको। बाद में अपने पास ये ग्रीन कलर का ड्यू है, उसके अंदर ये कार्ड UI है। तो ये कार्ड UI एक रो में तीन कॉलम है, ऐसे स्प्लिट हुई है। तो अपन इसको ग्रिड यूज़ करके स्प्लिट कर देंगे। तो अपन ऐड करते हैं ड्यू, ग्रीन कलर का बॉक्स है, इसके लिए ड्यू बनाइए। इसमें क्लास ऐड कर देते हैं ग्रिड, ग्रिड में कॉलम्स दे देंगे, तीन कॉलम देने पड़ेंगे क्योंकि तीन ग्रिड है। तो टू एफ आर दे देते हैं, underscore two F R underscore two F R, gap दे देते हैं फाइव का। अभी अपन कार्ड UI बनाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं दिस ये पर्पल कलर का बॉक्स है, इसके लिए ड्यू ली है कार्ड UI की। तो पहले इमेज है कार्ड UI में, तो इमेज के लिए एक ड्यू ले लेते हैं। इमेज का यूआरएल कॉपी करेंगे, यहाँ से इमेज को ऑल्ट नाम दे देते हैं, मोका, एंड क्लास नेम भी दे देते हैं, mean C S S object cover rounded top से लार्ज, हाइट दे देते हैं फोर्टी एंड विड्थ दे देते हैं फुल। ये थोड़ा ओवरलैप हो गया, स्पेस आना था। तो अपन कार्ड UI को भी सी एस एस ऐड कर देते हैं। क्लास नेम बैकग्राउंड दे देते हैं white, rounded large, margin top दे देते हैं फाइव एंड कर्सर पॉइंटर। तो अपन UI देखते हैं क्या हुआ है। ये इमेज आ गई जैसे कि अपन यहाँ पे देख सकते हैं। अभी अपन को टेक्स्ट लाना है एंड बॉक्स शेडो लेके आना है। तो अपन बॉक्स शेडो ऐड करेंगे तो ये कार्ड जैसा लगे। स्टाइल, तो अपन कस्टम बॉक्स शेडो यूज़ कर रहे हैं। Box shadow zero pixels, five pixels, fifteen pixels, R G B A zero comma zero comma zero comma zero point three five. तो ये अभी लग रहा है कार्ड UI है। तो अभी अपन एक और ड्यू ले लेंगे इसके अंदर, मीन्स इमेज वाले ड्यू के बाहर, वो वहाँ पे अपन अपना टेक्स्ट लिखेंगे। अपन यहाँ पे क्लास सेट करेंगे B G hash F nine F nine F nine, padding दे देंगे सेवन, राउंडेड बॉटम लार्ज दे देंगे। अपन देख सकते हैं ये कार्ड दिख रहा है। बाद में अपन को ये ग्रीन वाला वेज वाला आइकन चाहिए, तो ये अपन ने पहले यूज़ किया था, तो ये अपन ने बरिस्टा रिकमेंड में यूज़ किया था, तो उसमें से कॉपी कर लेंगे ये। तो अपन ये वाला आइकन कॉपी कर लेंगे वेज वाला एस वी जी कॉपी करके अपने लेटेस्ट ऑफर में यूज़ कर लेंगे। अपन देख सकते हैं ये यहाँ पे आ गया है। उसके बाद पी टैग में अपन टेक्स्ट लिखेंगे, टेक्स्ट क्या है वो इंस्पेक्ट करके ले लेंगे, कॉपी पेस्ट। पिपरमिंट मोका, बाद में ये छोटा टेक्स्ट है, इसको भी कॉपी कर लेंगे, इसको भी पी टैग में डाल देंगे। उसके बाद डॉट दे के ये टेक्स्ट है, उसके बाद ये डिस्क्रिप्शन है, इसको भी कॉपी कर लेंगे, इसको भी पी टैग में डाल देंगे।
मीन्स ये येलो बॉक्स देख सकते हैं, ये एक डिव है, इसके अंदर फ्लैक्स बिटवीन करके यूज़ किया है। तो ये क्रिएट करेंगे अभी अपन डिव, डिव के अंदर दो डिव, एक प्राइस का और एक बटन का। तो अपन ने ऐसा ही कोड यहाँ पे लिखा था तो वही कॉपी कर लेते हैं सेम। ये अपन ने लिखा है बरिस्ता रिकमेंड में, यही वाला है, इसको कॉपी कर लेते हैं, ये पूरा ही कॉपी कर लेते हैं। ये डिव्स को हटा देते हैं और यहाँ डाल देते हैं। अभी अपन अपना UI देखते हैं। बटन सही है, अपन को खाली CSS ऐड करना पड़ेगा टेक्स्ट के लिए। चलो तो अभी अपन टेक्स्ट में CSS ऐड करते हैं। पी टैग में ऐड करते हैं क्लास नेम, इसको क्लास दे देते हैं text colour hash one E three nine three two. Text हो जाएगा अपना लार्ज, फॉन्ट हो जाएगा सेमी बोल्ड, मार्जिन टॉप दे देते हैं वन, वन में इसको भी CSS दे देते हैं। Text excess text hash six C seven five seven D, margin top one, और लास्ट में इसको भी दे देते हैं C S S text dash hash one two three four five D E, text excess margin top two, और ये टेक्स्ट के बाद में डॉट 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 आना चाहिए स्पेस के बाद, तो वो भी ऐड कर देते हैं। तो अभी अपना UI देखते हैं, ये काफ़ी बढ़िया लग रहा है, सेम एज this one. तो अभी अपन को ये तीन बार कॉपी करना पड़ेगा एंड उसका text and image copy paste कर देंगे। तो ये अपना कार्ड UI है यहाँ से, तो इसको कॉपी कर लेंगे एक बार और इसकी इमेज पहले चेंज कर लेते हैं वन बाय वन। इसकी इमेज यहाँ से कॉपी कर ली, बाद में इसका टेक्स्ट आइस पिपरमेंट मोका, नाम ही पहली बार सुन रहा हूँ मैं भी। ये हुआ टॉल है, पहली वाली शॉर्ट थी।
Thirty three point seven five, three three seven. इसका टेक्स्ट भी कॉपी कर लेते हैं, मीन्स डिस्क्रिप्शन, और लास्ट में तीन डॉट भी है। प्राइस है इसका four thirty five point seven five, four thirty five point seven five. तो अपनी सेकंड कार्ड भी बन गया, यहाँ अपन देख सकते हैं। अब थर्ड कार्ड बनाना है तो इसको मिनिमाइज़ कर देंगे, कॉपी कर लेंगे कार्ड को, पेस्ट कर देंगे। पहले अपन वापस इसकी इमेज चेंज करेंगे सबसे पहले, तो इमेज कॉपी करेंगे यहाँ से, ये इमेज कॉपी कर ली। उसके बाद उसका नाम चेंज कर लेंगे, ये इसका नाम डाल दिया। उसका खाली 378 है यहाँ पे, ये भी डाल देते हैं। उसका टेक्स्ट लिख लेते हैं, मीन्स डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे डाल देते हैं। और इसका प्राइस है four seventy two point five zero, तो four seventy two point five zero save कर दिया। तो अपन अपनी UI देखते हैं, ये काफ़ी शानदार लग रही है। जैसे स्क्रॉल कर रहे हैं ये पेज काफ़ी शानदार लग रहा है, सेम एज this one. देखिए पता ही नहीं चलेगा ये और ये पेज में डिफरेंस। तो अभी अपन इसको रिस्पॉन्सिवनेस देखते हैं ये कार्ड का। जब इसको छोटा कर रहे हैं, ये कॉलम वाइज में कन्वर्ट नहीं हो रहा है, ये बाहर जा रहा है, राइट। तो अपन को ये करना पड़ेगा, बाकी अपनी UI सही है, तो अभी अपन को इसको करना पड़ेगा। तो अभी अपन इसके लिए CSS ऐड करते हैं रिस्पॉन्सिव बनाने के लिए। तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पे स्पेस भी चाहिएगी, तो अपन मार्जिन टॉप फाइव डालते हैं। और ग्रिड अपन कब यूज़ करेंगे, जब स्क्रीन की साइज़ 1024 से बड़ी होगी और 1024 होगी तब ग्रिड कॉलम यूज़ करेंगे, नहीं तो अपन फ्लैक्स यूज़ करेंगे एंड फ्लैक्स कॉलम कर देंगे एंड जस्टिफाई सेंटर कर देंगे, तो इससे अपना रिस्पॉन्सिव हो जाएगा। चलो देखते हैं, ये कार्ड को और मिनिमाइज़ करते हैं।
ये हो नहीं रहा है अभी भी, कुछ मिसिंग होगा सी एस एस में, चलो देखते हैं। यहाँ फ्लैक्स की स्पेलिंग गलत लिख दी है मैंने, फ्लैक्स आएगा। तो अभी वापस चेक करते हैं। ये देखिए कन्वर्ट हो गया कॉलम वाइज। अब इसको और मिनिमाइज़ करेंगे। काफ़ी शानदार लग रहा है, ज़ोरदार। तो अपन UI के साथ इसका रिस्पॉन्सिवनेस भी देखते जा रहे हैं और बनाते जा रहे हैं। तो अभी अपना बाकी है ये learn more about the world of coffee and ये हेडर। तो चलो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। अपन क्रिएट करेंगे learn more about the world of coffee. चलो बाय दोस्तों।